स्टूडेंट्स, अपना क्लासिकल मैकेनिक्स में टॉपिक जो है वो चल रहा है terminal velocity. अपन ने terminal velocity का कंसेप्ट है वो देख लिया, जिसमें किसी भी पार्टिकल की जो फाइनल अटेंड वेलोसिटी है उसको अपन बोलते हैं terminal velocity. कोई भी बॉडी अगर अपनी फाइनल वेलोसिटी को अटेंड कर लेती है तो उसको ही terminal velocity कहा जाता है, जिसको अपन वीटी से रिप्रेजेंट करते हैं। और terminal velocity v equals to V T आप पुट करते हो तो बॉडी के ऊपर जो टोटल फोर्स है एफ नेट इक्वल्स टू क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। तो यही आपको कॉन्सेप्ट terminal velocity में ध्यान रखना है। आज अपन terminal velocity के बेस के ऊपर जो प्रॉब्लम्स डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में पूछी हुई हैं उनको सोल्व करते हैं। ठीक है, एक क्वेश्चन है वो अपन ने terminal velocity का terminal velocity टॉपिक के साथ ही कर लिया था। क्वेश्चन सेकंड है terminal velocity के ऊपर। टू इक्वल ड्रॉप्स, कोई दो इक्वल ड्रॉप्स हैं फॉलिंग अंडर ग्रेविटी, ग्रेविटी के अंदर गिर रही है, है वो terminal velocity we not. दोनों की ड्रॉप्स की जो terminal velocity है वो कितनी है, we not है। If the drops merge together and form a new drops, दोनों ड्रॉप्स मिलकर एक ही ड्रॉप बनाती हैं, what will be a new terminal velocity. अपने पास देखो इसका सॉल्यूशन, क्वेश्चन को समझना जरूरी है। अपने को इसमें दे रखे हैं दो बॉडी, कोई दो ड्रॉप हैं, इक्वल हैं दोनों, ये कोई दो ड्रॉप है, फॉलिंग अंडर ग्रेविटी, ग्रेविटी के अंदर गिर रही हैं, तो इसके ऊपर ग्रेविटेशनल जो फोर्स होगा एम जी, और इस बॉडी के ऊपर भी जो ग्रेविटेशनल फोर्स होगा वो भी कितना होगा, एम जी। एक मैंने आपको बताया था कि कोई भी ड्रॉप है उसमें अगर terminal velocity की बात आती है तो उसके ऊपर ऊपर की तरफ एक फोर्स लगता है जिसको ड्रैग फोर्स या विस्कोसिटी फोर्स कहते हैं, और न्यूटन ने उसकी वैल्यू कितनी दी अपने को, six pi eta R V. इसी प्रकार से इस ड्रॉप के ऊपर भी ऊपर की तरफ एक फोर्स वर्क करेगा six pi eta R V. दोनों आर क्या है, रेडियस है, और दोनों इक्वल ड्रॉप्स हैं, तो दोनों की रेडियस are और वेलोसिटी क्या है, वी है।
अब इसका अपन एफ नेट निकालें कि एफ नेट कितना होगा, ठीक है। तो इस कोई भी एक बॉडी का एफ नेट निकाल लिए, एफ नेट इक्वल्स टू क्या मेथड है अपना, नीचे की तरफ जो लगने वाला फोर्स होता है वो पॉजिटिव, ऊपर की तरफ जो फोर्स होता है वो नेगेटिव। तो F net equals to M G minus six pi eta R V. Eta क्या होता है, विस्कोसिटी कोफिशिएंट। तो ये इसका क्या आ गया, एफ नेट आ गया। इनकी terminal velocity क्या है, वी नॉट है। Terminal velocity v equals to upon V T put करें, terminal velocity को किससे लिखते हैं, वी टी से। वी टी पुट करें और वो कितना दे रखा है क्वेश्चन में, terminal velocity वी जीरो। मैंने आपको बताया था कि जैसे ही वेलोसिटी की जगह terminal velocity पुट करोगे तो बॉडी के ऊपर लगने वाला जो नेट फोर्स है इक्वल्स टू जीरो। ये कंसेप्ट था अपना, यही मेथड है। सो एफ नेट कितना हो गया, zero equals to M G minus six pi eta R V. V नहीं होगा, वी की जगह वी टी, और वी टी की वैल्यू कितनी है, वी नॉट। ये एफ नेट जीरो कब होगा, जब terminal velocity पुट करेंगे अपन, ठीक है। तो यहां से एम जी इक्वल्स टू कितना आ गया, six pi eta R V naught. This is equation number first. ये आ गया एम जी। यहां तक अपन ने कंसेप्ट कर लिया। आगे कह रहा है कि if the drops merge together and form a new drops, दोनों ड्रॉप्स मिलकर एक नए ड्रॉप्स को क्रिएट करते हैं, तो इसका जो फ्री बॉडी डायग्राम होगा वो किस प्रकार से होगा। दोनों ड्रॉप मिलकर एक बड़ी ड्रॉप बनाएंगे, रेडियस चेंज हो जाएगी क्योंकि बड़ी बनेगी ड्रॉप, तो दोनों ड्रॉप जो मिलके हैं एक बड़ी ड्रॉप का निर्माण करेंगे। नीचे की तरफ जो फोर्स है इसका वो कितना, एम जी, और ऊपर की तरफ जो फोर्स होगा ड्रैग फोर्स सिक्स पाई ईटा। अब देखो radius six pi eta R V होता है, रेडियस पहले इतनी नहीं रहेगी, दोनों की रेडियस स्मॉल आर है, तो अब बड़ी ड्रॉप बनेगी दोनों मिलकर, तो कैपिटल आर और वी की जगह क्या लिख देते हैं, इसकी terminal velocity वी टी। इसको अपने को कैलकुलेट करना है, ठीक है। और इसको आप वी लिखोगे तो भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ठीक है। terminal velocity कैलकुलेट करनी है, तो अपने को दोनों ड्रॉप्स मिलकर एक नई ड्रॉप्स क्रिएट करते हैं, इस न्यू ड्रॉप्स का क्या करना है, terminal velocity कैलकुलेट करनी है। देखो क्वेश्चन में what will be a new terminal velocity, ये एग्जाम में डीयू एंट्रेंस एग्जाम में पूछा हुआ है दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर, ठीक है। तो अब इस ड्रॉप की आपको क्या चाहिए, terminal velocity.
वी टी क्या होगी इसकी, तो ये आपको चाहिए। तो सेम मेथड अपन अप्लाई करेंगे। सबसे पहले देखेंगे एफ नेट कितना होगा। अब देखो ये नीचे की तरफ जो फोर्स लग रहा है वो एम जी नहीं रहेगा, एम जी इसका है, एम जी इसका है, दोनों ड्रॉप मिलकर एक न्यू ड्रॉप क्रिएट करते हैं, तो M G plus M G two M G, इसको भी आपको ध्यान रखना है। अब जो न्यू ड्रॉप्स है, फॉर न्यू ड्रॉप्स, तो न्यू ड्रॉप्स के लिए एफ नेट कितना आएगा, नीचे की तरफ है ये पॉजिटिव और ऊपर की तरफ जो फोर्स होता है वो नेगेटिव। ध्यान रखना रेडियस चेंज हो जाएगी कैपिटल आर, क्योंकि बड़ी ड्रॉप बन गई है अब की बार। तो नीचे की तरफ जो फोर्स है वो टू एम जी और ऊपर की तरफ minus six pi eta R V. अब इसके लिए आपको वी क्या है, इसकी वेलोसिटी है, terminal velocity इसकी कैलकुलेट करनी है। तो v equals to, if v equals to V T, V T को कैलकुलेट करना है अपने को। देन मैंने आपको बताया था कि terminal velocity लिखते ही बॉडी के ऊपर जो एफ नेट होगा उसको कितना मान लेना है, जीरो। एफ नेट इसका क्या हो जाएगा, जीरो। यहां तक कोई दिक्कत नहीं है अपने को। तो एफ नेट इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, so zero equals to two M G minus six pi eta R V, इसमें और वी की जगह क्या है, वी टी। तो इसमें क्या है, एफ नेट की वैल्यू अपन ने क्या कर दी, जीरो कर दी है। F net equals to zero हो जाएगा। यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, यहां तक आप नोट कीजिए। अब देखिए इसके बाद में इसको यहां से मिटा देते हैं। बिल्कुल इजी है terminal velocity का क्वेश्चन भी, और physics के हर कंपटीशन एग्जाम के अंदर पूछा जाता है। अब यहां से terminal velocity कैलकुलेट करना, ये क्वांटिटी इस साइड में आएगी पॉजिटिव, तो यहां से six pi eta capital R V T equals to two M G. अपने को वी टी चाहिए, तो V T equals to two M G upon six pi eta capital R, ये होगा ना, वी टी के मल्टीपल में वो इस साइड में जाएगा डिवाइड में। अब एम जी की वैल्यू है वो अपन पुट कर सकते हैं यहाँ से, putting Value of M G by equation first. Equation first जो अपन ने दिया था इसमें एम जी की वैल्यू है देखो कितने, six pi eta R V naught. तो V T equals to two into M G की value six pi eta R V naught upon six pi eta capital R. ये सिक्स पाई ईटा से सिक्स पाई ईटा है ये कैंसिल, तो ये क्या आएगा V T equals to two R V naught upon capital R, two R V naught upon capital R. This is terminal velocity of new drops. तो दोनों ड्रॉप मिलकर एक नई ड्रॉप बनाई थी, इसकी terminal velocity होगी। ये डीयू के अंदर पूछा हुआ क्वेश्चन है, डीयू एंट्रेंस में V T equals to R V naught upon capital R. तो इस प्रकार से आप terminal velocity के क्वेश्चन है उनको सोल्व कर सकते हो। और भी क्वेश्चन अपन डिस्कस करेंगे। और terminal velocity का कोई भी क्वेश्चन आपका किसी भी एग्जाम में गलत नहीं होगा, इस मेथड से आप उसको सोल्व कीजिए। अपन नेट के अंदर पूछे हुए क्वेश्चन भी करेंगे कि terminal velocity के बेस के ऊपर C S I, C S I R NET exam में किस प्रकार के पूछते हैं, और TIFR में पूछे हुए क्वेश्चन भी हैं इसके, IIT-JAM में पूछे हुए क्वेश्चन भी हैं। तो जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं इनको अपन एक एक करके सोल्व करेंगे। तो यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब देखिए अपन नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं इसका। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number third based on terminal velocity. अपना टॉपिक जो है terminal velocity. नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि two solid spheres S one and S two, कोई दो सॉलिड स्फेयर हैं, एक सॉलिड स्फेयर को अपन मान लेते हैं एस वन और दूसरा सॉलिड स्फेयर अपन मान लेते हैं S two, of the same uniform density. दोनों की जो डेंसिटी है, घनत्व जो है वो सेम है। एंड आफ्टर सम टाइम, कुछ टाइम के बाद में each terminal velocity is V one and V two. इसकी terminal velocity we one है और इसकी terminal velocity we to है respectively. If the masses of S one and S two are M one and M two, S one का जो मास है वो एम वन है, एस टू का जो मास है वो एम टू है। And V one equals to four V two, then ratio of M one upon M two is. M one और एम टू का रेशियो पूछा है और ये क्वेश्चन पूछा हुआ है TIFR 2011 के अंदर और TIFR 2011 के अंदर। काफ़ी इजी क्वेश्चन ये पूछा हुआ है terminal velocity के ऊपर। इसके फ्री बॉडी डायग्राम देखिए, इसके ऊपर नीचे की तरफ जो फोर्स लगेगा वो कितना लगेगा, इसका मास है अब की बार एम वन जी, इस पर नीचे की तरफ कितना लगेगा एम टू जी।
और ड्रैग फोर्स या विस्कोसिटी फोर्स कितना होगा इसके ऊपर, according to Newton six pi eta R V, और इसके ऊपर कितना होगा six pi eta R V. After some time इनकी जो, अब देखो सेम नहीं है, इनकी रेडियस डिफरेंट डिफरेंट है क्यों मास डिफरेंट डिफरेंट है। इसकी आर वन मान लेते हैं, इसकी are to मान लेते हैं। अब अपन क्या करेंगे, अपन अपना जो मेथड है कि एफ नेट है वो कितना होगा इस बॉडी के लिए और एस टू स्फेयर के लिए एफ नेट कितना होगा वो अपन लगाते हैं। तो इस बॉडी के ऊपर लगाते हैं पहले, देखो एफ नेट इक्वल्स टू कितना होगा, एम वन जी, नीचे की तरफ पॉजिटिव होता है और ऊपर की तरफ क्या होता है negative, minus six pi eta R one V, यही होगा। और सेकंड बॉडी के लिए ये एस वन स्फेयर के लिए है, एस टू स्फेयर के लिए एफ नेट इक्वल्स टू कितना होगा, M two G minus six pi eta R two V, ये एस टू स्फेयर के लिए। तो आफ्टर सम टाइम, कुछ टाइम के बाद में for S one, S one sphere के लिए क्या होगा, वेलोसिटी जो है वो terminal velocity है और कितनी हो जाएगी V one. For S two इसकी terminal velocity V T और वो कितनी गिवन है क्वेश्चन में V two. Terminal velocities V one and V two respectively. S one की terminal velocity क्या है we one और एस टू की terminal velocity जो है वो क्या होगी we to. तो इक्वेशन फर्स्ट के लिए देखो, equation first implies F net zero हो जाएगा कब, v equals to upon we one put करेंगे, क्योंकि terminal velocity v equals to V T put करते तो एफ नेट जीरो हो जाता है। तो F net zero equals to M one G minus six pi eta, six pi eta R one और इसकी terminal velocity we one, और यहाँ से M one G equals to कितना आएगा, ये पॉजिटिव हो जाएगा, इस साइड में जाएगा six pi eta R one V one. This is equation number third. And equation two को सिमिलरली करके लिख सकते हैं, एम वन जी की जगह कितना आएगा M two G, M two G equals to six pi eta R two V two, ये आएगा इक्वेशन सेकंड से। तो इक्वेशन थर्ड और फोर है वो अपनी आ गई। अपने क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है कि ratio of the M one and M two, M one upon M two अपने को कैलकुलेट करना है। TIFR 2011 में क्वेश्चन पूछा हुआ है। M one upon M two करेंगे तो थ्री को डिवाइड करना पड़ेगा इक्वेशन फोर को डिवाइड करना पड़ेगा थ्री से, यानी three upon four. Now equation three divided by four. Equation three को किससे डिवाइड करना पड़ेगा? इक्वेशन नंबर फोर से अपने को डिवाइड करना पड़ेगा। देखो तो यहाँ से डिवाइड करेंगे तो जी से G cancel, M one upon M two, M one upon M two equals to ये कितना है six pi eta R one V one upon six pi eta R two V two. कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक। अब सिक्स पाई ईटा से six pi eta cancel, then this implies M one upon M two R one V one upon R two V two. Question में क्या दे रखा देखो, V one equals to four V two, V one को कितना लिखना आपको फोर वी टू, तो यहां से वी वन को आप फोर वी टू लिखोगे तो कितना आ जाएगा M one upon M two equals to R one और इंटू में four V two upon R two V two. V two से V two cancel, then this implies M one upon M two equals to कितना आ गया फोर और ये R one upon R two बच गया, इक्वेशन नंबर फाइव। अब यहां से अपने को R one upon R two मिल जाए, R one upon R two की वैल्यू मिल जाए तो अपना रेशियो आ जाए M one into M one upon M two. तो एम वन और एम टू दोनों का रेशियो कब आएगा, जब अपने को R one upon R two की वैल्यू पता चल जाए। तो आर वन और are to की वैल्यू, आर वन क्या है, एस वन स्फेयर जो है इसकी रेडियस है, are to क्या है, एस टू जो स्फेयर है इसकी रेडियस है। तो इनकी रेडियस का जो रेशियो आर वन और टू, इनको कैलकुलेट करते हैं अपन। देखो यहां तक समझ में आ गया होगा। अब देखो क्वेश्चन में गिवन है एक चीज, क्वेश्चन में क्या बोल रहा है देखो, क्वेश्चन में कह रहा है two solid sphere S one and S two of the same uniform density, दोनों का घनत्व है जो डेंसिटी जो है वो क्या है, इक्वल है। तो यहां आपको क्या लिखना है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग डेंसिटी किससे लिखते हैं, रो से। एस वन के लिए रो वन, एस टू के लिए क्या मान लें रो टू, और दोनों क्या क्या रखा है, यूनिफॉर्म डेंसिटी।
अब डेंसिटी क्या होती है? मास अपॉन वॉल्यूम। घनत्व बराबर क्या होता है? द्रव्यमान बटा आयतन। तो डेंसिटी बराबर क्या होती है? मास अपॉन वॉल्यूम। तो मास फर्स्ट स्फीयर का एम वन डिवाइडेड बाय क्या होता है? वॉल्यूम। तो वॉल्यूम क्या होता है? स्फीयर है, तो स्फीयर का वॉल्यूम क्या होता है? स्फीयर का वॉल्यूम होता है four by three pi R cube, यही तो होता है स्फीयर का वॉल्यूम। तो इसके लिए फर्स्ट स्फीयर के लिए क्या आएगा? फोर बाई थ्री पाई, और आर इसके लिए कितना है? फर्स्ट बॉडी का radius R one cube equals to second body के लिए क्या बनेगा? एम वन की जगह एम टू अपॉन इसका वॉल्यूम क्या होगा? Four upon three pi R two cube. ठीक है, ये अपने को कंडीशन है क्वेश्चन के अंदर गिवन है। अब ये फोर अपॉन पाई, ये फोर अपॉन थ्री पाई से कैंसिल, तो यहाँ से ये एम टू को इस साइड में ले आते हैं तो अपने ये क्या हो जाएगा? M one upon M two, और ये आर वन को इस साइड में ले जाएंगे तो R one upon R two के दोनों की क्यूब है, तो इसको क्या लिखते हैं? आर वन अपॉन आर टू का whole cube equals to M one upon M two. Question equation number five में M one upon M two अपन निकाल चुके हैं, तो M one upon M two put कर सकते हैं। M one upon M two कितना है अपना? Four R one R two. Then this implies R one upon R two का होल क्यूब बराबर M one upon M two को क्या लिखते हैं? Four R one upon R two. ठीक है, यहाँ से R one upon R two कितना आएगा देखो, और यहाँ से R one upon R two square, क्योंकि एक तो कैंसिल हो जाएगा क्योंकि इस साइड में क्यूब है, इस साइड में वन है, तो कैंसिल स्क्वायर, और राइट साइड में क्या बचेगा? ओनली फोर। अपने को क्या चाहिए? R one divided by R two. तो यहाँ से स्क्वायर हटाएंगे तो इसका रूट कितना होगा? R one upon R two, और फोर का रूट कितना होगा? टू। तो अपने को R one upon R two निकालना था, R one upon R two की वैल्यू कितनी आ गई? टू, और ये वैल्यू इक्वेशन फाइव में पुट करेंगे तो अपने पास क्या आ जाएगा? M one upon M two, और यही अपने से क्वेश्चन में पूछा है। तो five implies M one upon M two equals to four और into R one upon R two की वैल्यू कितनी है? Two. So final answer is eight. ये आपका क्या है? फाइनल आंसर है। तो ये TIFR 2011 के अंदर बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन पूछा हुआ। तो I hope आपको समझ में आया होगा। इसके और भी प्रॉब्लम करते हैं। देखो प्रैक्टिस जो है वो इम्पोर्टेंट है। टॉपिक के ऊपर जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आपको बेनिफिट है। अपन बार-बार प्रैक्टिस इसलिए कर रहे हैं ताकि क्लासिकल मैकेनिक्स का नेट और गेट जैसे एग्जाम में आपका कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं हो। बाकी न्यूमेरिकल वैल्यू चेंज हो सकती है, लेकिन क्वेश्चन सेम इसी टाइप से आपसे एग्जाम में पूछेगा, इनसे अलावा कुछ नहीं पूछेगा। ठीक है, तो terminal velocity के दो क्वेश्चन अपन ने, तीन क्वेश्चन है वो अपन ने कर लिए हैं। इसके बाद में terminal velocity के और भी क्वेश्चन एक दो अपन डिस्कस करते हैं, उसके बाद में अपन नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे।